विर्षा मुंडा जी भगवान विर्षा मुंडा जी 24 साल की आयू पर शहीद हो गए अंग्रेजों ने उन्हें जमीन देने की कोशिश की धन देने की कोशिश की उनको खरीदने की कोशिश की भगवान विर्षा मुंडा जी ने कहां नहीं मुझे तुम्हारा धन नहीं चाहिए मुझे जमीन नहीं चाहिए मुझे खरीदा नहीं जा सकता मुझे अपने लोगों को हक दिलवाना है मतलब अंग्रेज उस टाइम के सुपर पावर थे दुन्या में सबसे बड़ी शक्ती थी और 24 साल के बिर्षा मुंडा जी ने उनका मुकाबला किया और एक इंच पीछे नहीं हटे और उनकी हत्या कर दी उनको शहीद कर दिया गया यह आपके चिन हैं यह आपको रास्ता दिखाते हैं अब देखिए BJP के चिन को देखिए RSS के चिन को देखिए सवरकर जी दो-तीन साल उनको एंडमन में बंद कर दिया उन्होंने चिठी लिखनी शुरू कर दी हमें माफ कर दो जो भी हमसे चाहते हो ले लो बस मुझे जेल से निकाल दो सवरकर जी में और भगवान बिर्सा मुंडा जी में फरक देखिये 24 साल में ये शहीद हो गए आदिवासियों के लिए सिर्फ आदिवासियों के लिए हिंदुस्तान के लिए अंग्रेजों के खिलाफ खड़े हो गए और दूसरी तरफ सवरकर जी जिनको वीर कहते हैं वीर सवरकर कोई मुझे बता रहा था कि उन्होंने अपने बारे में एक किताब लिए लोगों को पताया नहीं कि उन्होंने लिए एक किताब लिए दूसरे नाम से लिए कि सवरकर कितने वीर हैं और अंग्रेजों से पेंशन लेते थे अंग्रेजों से पेंशन लेते थे अंग्रेजों के लिए काम करते थे कांग्रेस के किलाफ अंग्रेजों के साथ काम करते थे और दो-तीन साल पाँच साल में जेल के बाद सच्चे सवरकरजी पूरे देश को दिखे चिठिया लिखी और अंग्रेजों ने कहा आजाओ हिंदुस्तान के खिलाब हमारे साथ काम करो सवरकरजी ने हाज जोड़े कहा हाँ जी मैं हाजर हूँ जो भी आप मुझसे चाहतों मैं करूँगा यह है आपके भगवान में आपके नेता और उनके नेता में फरक